Hello guys, welcome back to our channel. मैं हूं विक्रांत शर्मा। फेस्टिव सीजन शुरू होने वाला है। Big billion days sale and Amazon great India sale is on the corner and credit cards ने अपने क्रेडिट लिमिट इंक्रीज ऑफर्स भेजने शुरू कर दिए हैं। एसबीआई कार्ड ने भी अपने क्रेडिट कार्ड कस्टमर्स को क्रेडिट लिमिट इंक्रीज करने का ऑप्शन दे दिया है, कार्ड अपग्रेड करने का ऑप्शन दे दिया है एंड इसी के साथ एडिशनल कार्ड लेने का भी ऑप्शन एसबीआई कार्ड ने अपने एग्जिस्टिंग क्रेडिट कार्ड कस्टमर्स को दे दिया है। तो अगर आप एसबीआई का कोई भी कार्ड होल्ड करते हैं तो जल्दी जाइए अपने एसबीआई कार्ड ऐप में। कैसे करना है वो प्रोसेस मैं आपको आगे बताऊंगा, बट इस टाइम पे अगर आप कोई क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हैं एसबीआई का तो मैं आपको दो कार्ड रिकमेंड करना चाहूँगा। सबसे पहला है कैशबैक एसबीआई कार्ड, क्योंकि अप्रूवल रेट बहुत अच्छा आ रहा है। इस कार्ड पे आपको फाइव परसेंट का कैशबैक मिलता है, बट जो सेल्स होती हैं उस पर टेन परसेंट का डिस्काउंट नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको चाहिए एक और एसबीआई का कार्ड, जिसमें आप ले सकते हैं एसबीआई सिंपली क्लिक या सिंपली सेव। इन दोनों कार्ड्स का अप्रूवल बाकी अदर कार्ड से अच्छा आता है, तो इन दोनों कार्ड पे आपको टेन परसेंट का जो डिस्काउंट ऑफर्स होते हैं सेल में वो मिल जाएंगे। तो ये दो कार्ड हैं कैशबैक एसबीआई एंड या तो सिंपली सेव या सिंपली क्लिक। इन दोनों में से कोई कार्ड ले लीजिए, आपके लिए बेहतर रहेगा। अप्लाई करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से कर सकते हैं। Now get back to the video. सबसे पहले बता देता हूँ कि आपको अपने ये ऑफर चेक कैसे करने हैं। एसबीआई कार्ड आपके मोबाइल में होगा ही, आपने डाल के रखा होगा, उसको ओपन करिए। वहाँ पे जब आप अपने क्रेडिट कार्ड सेक्शन में जाते हैं तो वहाँ पे जो मोर का ऑप्शन होता है आपको उस पर क्लिक करना है। सिंपली इस पर टैप करने के बाद आपको जो ऑप्शन लिस्ट खुल के आती है इसमें बेनिफिट्स पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपके limit increase offer, card upgrade offer and additional card offer, जैसे कि आपके पास पहले से कोई कार्ड है और आप रुपए पे एक्स्ट्रा कार्ड लेना चाहते हैं तो वो सारे ऑफर्स यहाँ पे दिख जाएंगे। तो सबसे पहले तो बताता हूँ कि आपको लिमिट इंक्रीज़ कैसे करनी है। आपको क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ वाले जो ऑप्शन दिया हुआ है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जो प्रपोज लिमिट है वो दिखा दी जाएगी। जैसे कि मेरे कैशबैक एसबीआई कार्ड की जो लिमिट है वो दो लाख बीस हज़ार रुपये है, बट प्रपोज लिमिट है यहाँ पे छः लाख साठ हज़ार रुपये, six lakh sixty thousand rupees का ऑफर मुझे इन्होंने दिया। बट प्रॉब्लम है यहाँ पे, आपको ये जो ऑफर दिया है इसका मतलब ये नहीं है it is pre approved. यहाँ पे तीन तरीके से क्रेडिट लिमिट इंक्रीज ये लोग कर रहे हैं। पहला कि आपको ऑप्शन दिया गया है, आप उसको सेलेक्ट करते हैं, जो स्लाइडर है उसको आप आ, स्लाइड करते हैं एंड अपनी क्रेडिट लिमिट जो है उसको चूज़ कर लेते हैं एंड उसके बाद ओटीपी से वेरीफाई करते हैं। तो आपको ये लिमिट देंगे या नहीं देंगे, it depends upon the internal policies. They are just showing कि इतनी मैक्सिमम आपको मिलेगी, बट they नहीं रहे हैं। यहाँ पे तीन तरीके की situations credit limit increase offer में देखने के लिए मिल रही है। सबसे पहले तो आप स्लाइडर को जब फुल कर देते हैं और अपनी जो प्रपोज लिमिट है उसको सेलेक्ट करते हैं एंड फॉर्म को सबमिट कर देते हैं तो वो रिजेक्ट कर देते हैं that you are not eligible for that. मेरी रिकमेंडेशन है कि जितनी टोटल लिमिट आपको बढ़ाने के लिए दी है उतनी मत करिए, उससे दस पाँच हज़ार रुपये कमी रखिए एंड इसके बाद आप अपना फॉर्म सबमिट कीजिए। तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ अवेलेबल है। पहली कि आपका जो क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ का एप्लीकेशन उसको एक्सेप्ट करके आपकी लिमिट बढ़ा देंगे।
दूसरा ऑप्शन ये आ सकता है कि ये आपसे एक्स्ट्रा वेरिफिकेशन करे। इस एक्स्ट्रा वेरिफिकेशन में भी दो चीज़ें हो सकती हैं। सबसे पहले तो एक थर्ड पार्टी ऐप पे ये आपको रिडायरेक्ट करेंगे, वहाँ पे आपके मोबाइल नंबर से ओटीपी वेरीफाई कराएंगे और वहाँ पे आपके जो बैंक्स की लिस्ट एक खुल के आ जाएगी और आपसे पूछेंगे कि इनमें से आपका कौन सा बैंक है। तो उस बैंक को जब सेलेक्ट करके आप ओटीपी से वेरीफाई करते हैं तो बैंक में जो आपने ट्रांजैक्शन कर रखे हैं क्रेडिट डिपॉजिट, तो वो आपका स्पेंडिंग बिहेवियर ये लोग चेक करेंगे। तो यहाँ पे आप अपना बैंक सेलेक्ट करते हैं एंड यहाँ पे आपके ट्रांजैक्शंस को चेक करता है और अगर इसको लगता है कि हाँ ठीक है भैया के अकाउंट में पैसे आ रहे हैं तो आपका लिमिट बढ़ा देगा या फिर रिजेक्ट कर देगा। दूसरा ऑप्शन देंगे कि आपसे बोलेंगे कि आप अपने इनकम डॉक्यूमेंट सबमिट कीजिए, तो यहाँ पे आपको अपने इनकम डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे। तो एसबीआई कार्ड के जितने भी एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं सबको ये क्रेडिट लिमिट इंक्रीज़ का जो ऑप्शन है उनके ऐप में दिखा रहा है, बट सबकी लिमिट बढ़ नहीं रही है। तो जो प्रोसेस मैंने बताया है इसको फॉलो कीजिए, चांसेस हैं कि आपकी क्रेडिट लिमिट जो है वो बढ़ जाएगी। टोटल जो प्रपोज लिमिट दी है इन्होंने पूरा सेलेक्ट मत करिएगा, हो सकता है कि वो इमीडिएटली आपकी रिक्वेस्ट को रिजेक्ट कर दें। इसी के साथ यहाँ पे आप अपना कार्ड अपग्रेड कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे कि मेरे को ये प्राइम का ऑफर दिया हुआ है, तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ये भी मिलेगा कि आप अपने कार्ड का नेटवर्क भी चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मास्टर कार्ड, रुपे एंड एमएक्स, इन तीनों में से कोई भी अपना कार्ड नेटवर्क आप चूज़ कर सकते हैं। एंड अगर आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मेरी रिकमेंडेशन है कि अगर एलीट का या फिर प्राइम का अगर आपको अपग्रेड ऑफर आ रहा है तो बिल्कुल अपग्रेड मत कीजिएगा, इतने बेनिफिशियल ये कार्ड है नहीं। इसके बाद आप एडिशनल कार्ड भी ले सकते हैं, सेम प्रोसेस, आपका जो एग्जिस्टिंग कार्ड है उसके मोर ऑप्शन में जाना होगा, वहाँ पे बेनिफिट्स पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको दो कार्ड दिख जाएंगे, BPCL रुपये पे मिल जाएगा और सिंपली सेव रुपये पे मिल जाएगा। एंड सिंपली सेव जो है विदाउट ज्वाइनिंग फ़ी आपको मिलता है। यहाँ पे भी आप अपने कार्ड्स के जो नेटवर्क है उनको चूज़ कर सकते हैं कि आपको मास्टर कार्ड पे चाहिए, वीज़ा पे चाहिए, रुपे पे चाहिए। तो अगर आप एक यूपीआई कार्ड देख रहे हैं तो ये प्री अप्रूव्ड आपको कार्ड मिल जाएगा। प्रॉब्लम ये है कि आपके एग्जिस्टिंग कार्ड से ये अपने लिमिट को स्प्लिट करेगा, यानी कि एग्जिस्टिंग कार्ड से ही आपकी लिमिट इस कार्ड के लिए ली जाएगी। तो इस तरीके से एसबीआई कार्ड के जो credit card upgrade, additional card and limit increase offers आपके बेनिफिट सेक्शन में आ गए हैं। If you are lucky enough तो आपको लिमिट इंक्रीज़ का ऑफर मिल जाएगा। जाइए चेक कीजिए, जिन जिन की बढ़ रही है कमेंट सेक्शन में बताइए। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.